बारत इस वक्त कोर्णा की दूसरी लहर की मार छेल रहा है एक्सपोर्ट्स नी तीसरी लहर की चेताओनी भी दी है SME एक बार फिर नाशनल लॉक्डाउन की चर्चा शुरू हो गई है केंद्रे स्वास्त मंत्राले द्वारा ऐसी किसी भी संभावना से इंकार नहीं किया गया है नीतियायो के सदस्य वीके पॉल ने बुद्वार को प्रेस कॉंफरेंस में कहा कि नाशनल लॉक्डाउन की आप्शन पर भी चर्चा चल रही है वीके पॉल का बयान इसलिए भी एहम है क्योंकि वह नाशनल कोविड-19 टास्क फोर्स के हेड है अगर उनकी पूरे बयान को देखे तो उन्होंने कहा कि तासा हालात को लेकर एडवाईजरी चारी की गई है साथ ही अगर पाबंदियों की बात करे तो अगर सक पाबंदियों की जरुरत पढ़ती है तो हमेशा ऑप्शन में चर्चा होती है ऐसे में जिन फैसलों की जरुरत पढ़ेगी उन्हें लिया चाएगा पुद्वार की प्रेस कॉंफरेंस में नीती आयो की सदस्य ने कहा कि राजसरकार को पहले ही स्थानिय स्थिती के आधार पर 10% से अधिक पॉजिटिव रेट के आधार पर चिलावार पाबंदिया लगाने की सरा दी गई है दीश में संपोनर लोगडाउन को लेकर तब चर्चा हो रही है जब कई राज्य अपने यहां पहले ही लोगडाउन, करफ्यू, नाइट करफ्यू, विकेंड लोगडाउन जैसे कदम उठा चुके है महराश्ण, केरल, राजस्थान, करनाटिक, दिल्ली, उत्तरप्रदेश, मद्धप्रदेश जैसे राचों में पाबंदिया लाकु है आपको बता दे कि भारत में चब से कोणा की दूसरे लहर ने अपना असर दिखाना शुरू किया है ऐसे में बीते कुछ दिनों से राजस्थितिक हलकों के साथ-साथ एक्सपर्ट के और से भी नाशनल लॉकडाउन को लेकर आवाज आने शुरू हुई है कॉंग्रेस सांसत राहूल गांधी भी संपोर्न लॉकडाउन की मांग कर चुके है अमेरिका के टॉप हेल्थ एक्सपर्ट डॉक्टर एंटनी फाउची भी खेच चुके है कि भारत को मौज़दास्तिती सिन्निपटने के लिए अपनी तमाम ताकत को छोगती ना होगा अगर लॉकडाउन लग जाता है तो वह ट्रांस्मीशन की रफतार को रोकेंगे ऐसे वक्त में सरकार को अपनी पूरी तयारी करनी चाहिए BCN News के लिए अभिशेग पांसी की रिपोर्ट